कर रहे हैं, मेरे को ऐसा लगा। लेकिन जी हाँ, आज वो तारीख 13 अप्रैल, सभी लोगों को मेरा एक वीडियो याद होगा, भारतीयों वापिस लौट आओ। क्या उस वीडियो को रिपीट दिखाने की आवश्यकता है आपको? अगर वो वीडियो याद है तो कमेंट में यस लिखिएगा। 15 अप्रैल तक का समय दिया गया था मॉस्को के ऊपर अटैक, और उसके बाद में मैंने आप लोगों को फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल तक में जब अटैक हुआ, मैंने कहा आतंकवादी गतिविधियों का दिखाई देना, आतंकवादी टेररिस्ट गतिविधियों का ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, यूएसए और यूरोपियन कंट्रीज के अंदर चांस बन रहे हैं। और ऑस्ट्रेलिया के अंदर आज आतंकवादी घटना जो घटित हुई है मॉल के अंदर, आप लोगों को सुनने में मिल गई होगी। साथ ही साथ Iran और Israel 40 मिसाइलों से अटैक किया गया। सुबह भी मैंने आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से डेट्स दी थी, और ये डेट्स एक बार नहीं, दो बार नहीं, अगर मैं इन डेट्स की बात करूंगा तो ये देखिए लाइव सेशन के अंदर ये डेट्स मैंने आपको 8 अप्रैल को, उससे पहले मैंने ये डेट आप लोगों को दी थी फरवरी के अंदर, फरवरी से पहले ये डेट दी गई है आप लोगों को दिसंबर के अंदर, दिसंबर की 23 तारीख को। तो ये सारी डेट्स अब कैलकुलेटिव बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम के ऊपर सत्य साबित हो रही है। मंगल का प्रभाव, साथ ही साथ आप लोगों को ये पता होगा कि शनि का प्रभाव, दोनों का शनि की राशि कुंभ राशि के अंदर विद्यमान होना और एक समान डिग्री के ऊपर आना, दुनिया के अंदर वायु और आग की गतिविधियां बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। मुंबई में कुछ घंटे पहले बीएमसी के ऑफिस के अंदर आप लोगों को देखा होगा बिल्डिंग में कितनी भयंकर आग लगी है, जिसपे काबू अभी तक नहीं पाया गया है और लगातार वो आग बढ़ती जा रही है। तो टेररिज्म रिलेटेड गतिविधियां सत्य साबित हो रही हैं, आग की गतिविधियां, आग के बारे में दी गई जानकारी सत्य साबित हो रही है। प्रेजेंट सिचुएशन में जो नया वॉर फ्रंट ओपन होने की चेतावनी दी जा रही थी, स्पष्ट रूप से मैंने बोली थी भारतीयों अब समय वो नहीं बचा है, जिसपे बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया कि वापस आके क्या करेंगे, वापस आके यहाँ हम लोगों के लिए नौकरियां नहीं है, वापस आके क्या करेंगे। दोस्तों, सरकारी नौकरी की अगर उम्मीद में बैठे रहोगे तो कुछ भी नहीं कर पाओगे। जीवन में कर्म यश पाने के लिए मेहनत करनी पड़ती है और मेहनत किसी भी स्वरूप के अंदर होती है। मेहनत एक रिक्शे वाला भी करता है, मेहनत ऑटो चलाने वाला भी करता है, और मेहनत बैठे हुए ऊंची बिल्डिंगों के अंदर, चाहे वो अपने ऑफिस में बैठे हैं, वो लोग भी करते हैं। तो इस समय के ऊपर मेहनत के इस कार्यकाल में समय दर समय सॉरी कोल्ड हो रखा है मेरे को थोड़ा, आ, मेहनत के इस कार्यकाल में समय दर समय हम लोगों को एक पग, दूसरे पग, तीसरे पग आगे बढ़ते जाना है। और आगे बढ़ने के साथ में दुनिया के अंदर जो ये तबाही का सिलसिला है, ये तो अभी जस्ट is a beginning, ये अभी स्टार्टिंग है। और अभी 30 मार्च 2025 का वो कैलकुलेटिव ग्रहों की फिगर निकल के सामने आनी बाकी है, जिस डेट को हमने आज से डेढ़ साल पहले भी बताया गया था, जिस टाइम Yug parivartan की स्टार्टिंग हुई थी, Yug parivartan के बारे में बोला था और Yug parivartan की ग्रहों की दृष्टि के जो स्टार्टिंग बताई थी, अब वो 30 मार्च 2025 में शुरू होने वाली है। इसके दौरान एक आप लोगों को मैं एक सूचना और दे देता हूं। आ, पहले कुछ नाम बताना चाहूंगा। इक्यावन लोगों के टोटल नाम लिए मैंने, राकेश, मनोज, अरुण जी, समिदा जी, सुप्रिया जी, साथ के साथ कनिष्का जी, रोहित, फिर से मनोज जी, और मतलब बहुत सारे नाम हैं। इनकी लिस्ट को मैं आगे अगर शेयर करूंगा तो मैं यूट्यूब पे कम्युनिटी पोस्ट में शेयर कर दूंगा। आप लोगों के निवेदन के ऊपर कुंडली के डिस्काउंट प्राइस को दो दिन के लिए एक्सटेंड किया गया है, केवल दो दिन पे। दोस्त, इसके बाद मैं निवेदन नहीं किएगा, मेरे पास भी टाइम नहीं है, मेरे को बहुत सारी जगहों पे जाना है और वो अभी केवल अपॉइंटमेंट की वजह से पेंडिंग हो रही है। तो जो लोग अपना अपॉइंटमेंट इन डिस्काउंट प्राइस में बुक कराना चाहते हैं, आज का दिन, कल का दिन और परसों का दिन है, केवल बुक कराइए, पेड है, पहले बता रहा हूँ, ये 500 वाला जो चल रहा है वो कंटिन्यू है। तो जो लोग बुक कराना चाहते हैं वो केवल व्हाट्सएप पे मैसेज करके 9634566899 पे मैसेज करके बुक करा सकते हैं। घबराने की जरूरत नहीं है, आप लोगों का निवेदन स्वीकार किया गया है। इतनी सारी मेल्स और मैसेज करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज मैंने देखा तो केवल दो दिन के लिए एक्सटेंड कर रहा हूं और इसके बाद मैं एक्सटेंड नहीं कर पाऊंगा, मुझे ट्रेवल करना है, जिस कारण से अपॉइंटमेंट पेंडिंग हो जाएंगे तो बहुत लंबा समय हो जाएगा। और अब अगर वार फ्रंट ओपन हो रहा है, जैसा बोला जा रहा है रेगुलरली और सुबह वाली वीडियो में बताया, टेंथ ऑफ अप्रैल से लेके फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल तक का समय है। अगर इस दौरान कनेक्टेड हो गया, प्लीज बताइएगा मुझे, एक बार मैसेज कीजिएगा। कनेक्टेड हो गया है, शायद व्यूज बढ़ने लग गए हैं, कनेक्टेड हो गया, thank you, thanks a lot. अब अगर इस प्रकार किसी भी कोई एक बग आया था, बहुत सारे लोग जुड़े हुए थे, उन्होंने सोचा कि शायद चला गया हूं, नहीं दोस्तों, <clears throat> Russia अमेरिका और इसके साथ साथ भारत और चाइना, इन दोनों में से अगर इन चारों देशों में से किसी ने भी Iran और Israel की भागीदारी निभाई, मतलब उनको दिया गया सपोर्ट एट प्रेजेंटली एक बड़े महायुद्ध को चेतावनी के रूप में दिखा रहा है। और ये अपकमिंग 20 डेज के अंदर अंदर अगर हुआ तो सावधान हो जाना मेरे भाइयों, जो वहां पर रह रहे हैं, पहले से बोला हुआ है दो साल का समय आप लोगों के पास में है, अपकमिंग टू ईयर 2025 तक का समय, 2025 तक के समय के बाद में हम लोगों को बिल्कुल भी बचने का टाइम नहीं मिलेगा। और इसके साथ साथ बहुत बड़ा विश्व के अंदर चेंज जो 30 मार्च 2025 का लेके आने वाला है, उसके बाद में आप वापस भी आएंगे तो आप लोगों को चेतावनी के अलावा कुछ नहीं रह जाएगा पास में। ये सतर्कवाणी हम लोगों ने पहले भी हुई थी। तो महायुद्ध की, वर्ल्ड वार नहीं, प्लीज वर्ल्ड वार मत समझिएगा, फिर बता रहा हूं, वर्ल्ड वार नहीं, महायुद्ध की सबसे बड़ी सतर्कवाणी की अपकमिंग 20 डेज के अंदर अंदर अगर इन चारों देशों ने Israel और Iran का साथ दिया तो बड़ा युद्ध घटित हो सकता है, और ये कंफर्म है। 40 मिसाइलों का अटैक वही हवा के माध्यम से हुआ। और अभी जो सिचुएशन यहूदियों ने बोला है कि जो लाल बछिया की बलि के लिए, तो आप देखिए पूरे विश्व के अंदर यहूदियों का केवल एक ही देश है, वो है Israel. अगर ये Israel कुछ लाख की जनसंख्या का देश, ठीक है, एक करोड़ भी टच नहीं हो रही है, कुछ लाख की जनसंख्या का देश है, और अगर इसके ऊपर किसी भी Iran ने, जो परमाणु बम कह रहे हैं कि उनके पास है, अगर हमला हुआ, वैसे तो परमाणु बम का मुझे आसार नहीं दिखाई दे रहे, लेकिन अगर एक भयानक हमला हुआ तो बहुत बड़ी पैनिक सिचुएशन पूरे वर्ल्ड के अंदर क्रिएट हो जाएगी। वर्ल्ड के अंदर वर्ल्ड वार तो जब भी ट्रिगर नहीं होगा, लेकिन पैनिक सिचुएशन ऐसी होगी कि जिसके अंदर जो देश आज की डेट में चुपचाप बच के बैठे हुए हैं वो बिल्कुल भी शांत नहीं रहने वाले। और जो लोग अभी भी इस भ्रम में जी रहे हैं कि कुछ नहीं होने वाला, कैसे कह रहे हैं कि कुछ नहीं होने वाला, क्या वो भूल गए हैं रशिया और यूक्रेन का युद्ध जो चल रहा है, रेड सी वार जो चल रहा है, पाकिस्तान और बलूचिस्तान के अंदर जो घटनाएं चल रही हैं, चाइना, ताइवान, Iran, Israel, कितने वार फ्रंट इन लोगों को चाहिए आगे।
अपने आप को समझाने के लिए, क्योंकि आंख मूंद के बैठे हुए कुछ चुनिंदा लोग जो इस Yug parivartan को अपना नहीं पा रहे और इस महायुद्ध को समझ नहीं पा रहे। अभी जो ये प्रॉक्सी टू प्रॉक्सी वार चल रहा है ना, ये वार केवल प्रॉक्सी वार नहीं रह गया है। चाइना इस हमले के दौरान बहुत बड़ी परिस्थितियां आगे आने वाले टाइम में बदलती हुई नजर आएंगी। और हमने सबसे पहले जो नुकसान देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा Israel के पास के देशों में। और जब ये बात बोली जा रही है और लोगों ने ये बोला कि भाई युद्ध होने वाला है, महायुद्ध की संभावनाएं आ रही हैं, हम मर गए तो हमारे मरने के बाद में क्या होगा। पहली बात तो ये बहुत सारे लोगों को मरने की जल्दी है। लोग ये सोच के बैठे हैं कि मरना तो अब निश्चित है, मरना तो तय हो गया है। तो मैं ये बात बता देता हूं, भारत में न्यूक्लियर वॉर के जीरो परसेंट चांस दिखाई दे रहे हैं 2024 और 25 के अंदर। तो इस बात को स्पष्ट रूप से अपने कानों में बैठा लीजिए, अपने कर्मों की तरफ ध्यान दीजिए, कर्मों से भागिए मत। ये कर्म का समय है, ये कर्म का साल है और शनि इसका प्रधान है और इससे जो भागेगा वो नुकसान उठाएगा। इस बात को मैं चेतावनी के रूप में बोलता हुआ आ रहा हूं। मेरे को और इस चैनल से जुड़े हुए बहुत सारे लोगों को ये बात कंफर्म है और इस बात में ये बात रेगुलरली अपडेट की जा रही है कि जो पहला अटैक जो स्टार्ट होगा वो मुस्लिम कंट्रीज और मुस्लिम कंट्रीज के द्वारा ही होगा। अब आप देखिए हूतियों के ऊपर Iran का हमला, Iran ने अगर हमला हूतियों के ऊपर किया तो उनके देश को अगर खत्म करने की जो ये प्लानिंग कर रहा है, जो ये सोच रहा है कि हाँ इस लाल बछिया की बलि के बाद में प्लानिंग होगी, तो 22 अप्रैल इज अ, मतलब ये कोई एक पर्टिकुलर फिक्स डेट नहीं है कि इस दिन बलि दी जाएगी। उनका कहना ये है कि ग्रहण की उत्पत्ति भी होनी चाहिए। तो प्लीज अब जो ये समय चल रहा है इस समय को समझो, खतरनाक सिचुएशन निकल के हमारे सामने आ रही है और एक के बाद एक बहुत ही ज्यादा गंभीर समस्या निकलती हुई आ रही है, जहां पे मंगल का विस्फोटक योग अब आने वाला है और जगह-जगह के ऊपर आप लोगों को प्रोटेस्ट दिखाई देगा। Israel हमले के लिए बाहर से तैयारी कर रहा है, अंदर से उसके अंदर उसी को पीएम को, मतलब उसी के प्राइम मिनिस्टर को हटाने के लिए जनता विरोध कर रही है। मतलब देखिए बाहरी मार भी झेल रहा है, अंदरूनी मार भी झेल रहा है, तो दोनों प्रकार से जनता का विरोध, शनि जनता को रिप्रेजेंट करते हैं। सुबह भी बताया था सरकार के विरुद्ध, पुलिस के विरोध प्रोटेस्ट की, अ, संभावनाएं, और ये निकल के नहीं आ रही है, ये ऑलरेडी हो रही है, ये कंटिन्यू हो गई हैं। अब अंतर्राष्ट्रीय तौर के ऊपर जो सेल्फ हवाला के माध्यम से जो एक बात बोली जा रही है कि आने वाले एक हफ्ते के अंदर कुछ बड़ा होने की संभावनाएं दिखाई दे रही हैं। फ्रीक्वेंसी ऑफ वार इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है। ग्रहों की उत्पत्ति के कारण ये आगे और भी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड दिखाई दे सकता है। Earthquake फिर से आने वाले हैं, जिन जिन जगहों पे आए थे दोबारा क्लिक करेंगे, ये बात कंफर्म रूप से बता रहा हूं। तो जहां जहां जिन जिन लोगों ने Earthquake के बारे में जानकारी ली थी संभल के रहिएगा, दोबारे 100% आने के चांसेस हैं। 100% नॉट 99, 100% आएंगे। ट्रिगर हो गया है और ये ट्रिगर आगे बढ़ेगा। तो अब USA, Canada, Japan, Africa, Europe, Sweden, Spain, Maldives, Thailand, Sri Lanka, Nepal, दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, USA, Canada, China, Japan, Africa, Europe, Sweden, Spain, Maldives, Thailand, Sri Lanka, Nepal, Iran, Israel, यहां पे जो जो भारतीय हैं एक बैग पैक करके रखना। सिचुएशंस कब कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी पता भी नहीं चलेगा। Iran और Israel की तरह जैसे रशिया और यूक्रेन के अंदर हुई थी, भारत फुल सपोर्ट करेगा, लेकिन एम्बेसी के साथ में अपने आप को रजिस्टर करके रखने की बात समझ लीजिएगा। इस बात को मैं आप लोगों को अब भी से बता रहा हूं। और इनमें से कुछ देश हैं जहां पे वॉर सिचुएशंस नहीं है, लेकिन इकोनॉमिक क्राइसिस, फाइनेंशियल क्राइसिस और होम क्राइसिस की संभावनाएं 100% बढ़ गई हैं और ये ऑलरेडी चल रहा है और आगे भी कंटिन्यू रहने वाला है। अब भारत की कुंडली के अंदर इलेवेंथ हाउस के अंदर मंगल और शनि आगे आने के बाद में जैसे ये आप, अ, मतलब ये कहिए दोनों का प्रोपगेंडा हमारे यहाँ पे चुनाव के बाद में एक वो कहते हैं ना प्रमाण पत्र, क्या बोलते हैं उसको, चुनाव पत्र, चुनाव पत्र जैसे ही आएगा सरकार के विरुद्ध बहुत सारी चेंजेस, बहुत सारे सरकार के विरुद्ध ब-, बड़े परिणाम, लोगों के अंदरूनी खोज खोज के, मतलब ये कहिए जिसको कहते हैं ना कि जमीन के नीचे से खोज खोज के लोगों की सच्चाई निकलती हुई सामने आने वाली है। जो पॉलिटिक्स में है उनके बारे में ये पहले से अपडेट मैंने आप लोगों को दे दिया है। सोलर फ्लेयर का दोबारा से इंपैक्ट होगा जिसके कारण अर्थक्वेक्स ट्रिगर होंगे। सोलर फ्लेयर के कारण ट्रिगर होती हुई गर्मी, सोलर फ्लेयर के कारण ट्रिगर होते हुए कई प्रकार के पावर हाउसेज आप लोगों को दिखाई देंगे। साथ ही साथ अब इसके बाद में रशिया और यूक्रेन के अंदर और साथ जो भी मतलब वॉर जिन जिन देशों के अंदर जड़ शुरू हो चुकी है, उनके अंदर जितना भी एनर्जी रिसोर्स है, ये देश उन एनर्जी रिसोर्स को आगे ट्रिगर करते हुए नजर आएंगे। और एनर्जी रिसोर्स को ट्रिगर करने की वजह से बहुत सारे लोगों को पावर की परेशानी, इलेक्ट्रिसिटी की परेशानी, एनर्जी की परेशानी होती हुई नजर आएगी, क्योंकि इस समय में एनर्जी बहुत ज्यादा डाउन पे जा रही है और ये परेशानी लोगों के तरफ में बढ़ने वाली है। इस समय पर टूरिस्ट प्लेसों से बच के रहें। टूरिस्ट प्लेस जो ये जिन देशों का नाम लिया है, इन देशों के ऊपर टूरिस्ट प्लेस में फिर से अटैक होने की संभावनाएं दिखाई दे रही हैं। संभावित स्थिति ऐसी है कि टेररिज्म इस टाइम पीक पर चल रहा है और टेररिज्म अटैक की, ब्लास्ट की, आर्मरी का प्रयोग, फिर से बोल रहा हूं, दो बार पहले बोला है और हुआ है, मॉस्को में हुआ, अभी ऑस्ट्रेलिया में हुआ, फिर से बोल रहा हूं, आर्मरी का प्रयोग, बड़ा प्रयोग फिर से दिखाई दे रहा है जिसमें जान मान की हानि होती हुई नजर आ रही है। एक और रिपोर्ट अभी सामने निकल के आई है, तकरीबन ऐसी बीमारी जिससे वर्ल्ड में एक दिन के अंदर अंदर 3500 से ज्यादा लोगों की मृत्यु हो रही है। 3500 से 4000 पीपल्स पर डे मरने की संभावनाएं दिखा रही है या हो रही है। आ, मैं इसके बारे में कंफर्म पुष्टि अभी नहीं करूंगा, ये स्पष्ट रूप से बता दूंगा क्योंकि उसके ऊपर रिसर्च चल रही है और वो रिसर्च मैं आप लोगों के पास में लेके आने वाला हूं। तो अपकमिंग 2 इयर्स ट्रिगर कर रहे हैं पैनिक सिचुएशंस को। 2 मंथ्स का ऑलरेडी कैलकुलेशन आप लोगों के पास में है, 2 मंथ्स के अंदर सिचुएशन आ गई है। आज का यूएसए का सडन क्राइसिस देखा मार्केट का, यूएसए के मार्केट की क्राइसिस के बारे में बताया था ना अभी 4 दिन 5 दिन पहले, स्टॉक मार्केट के रिलेटिव वीडियो नहीं बनाता हूं मैं, फिर भी आप लोगों को बताया था सडन क्राइसिस हुआ है ना, जो लोगों ने पैसा लगा रखा था पीक पे था और उन लोगों का पैसा किसी को नुकसान हुआ है, कृपया करके कमेंट में मुझे बताइएगा। बहुत सारे लोग हैं जो स्टॉक मार्केट में आज की डेट में इंटरेस्ट लेते हैं, किसी को नुकसान हुआ है अभी मैं आज के दिन के अंदर अंदर, प्लीज कमेंट कीजिएगा। कितना बड़ा एकदम से डाउनफॉल मार्केट के अंदर देखने को मिला और ये मार्केट का डाउनफॉल अभी कई बार देखने को मिलेगा आप लोगों को। ये दोबारा से 100% आप लोगों को स्टॉक मार्केट के अंदर मुझे इंटरेस्ट इसलिए नहीं है क्योंकि जुआ सट्टा लॉटरी इसके अंदर कोई इंटरेस्ट नहीं है, इसलिए मैं स्टॉक मार्केट को एक जुए के साथ ही समझता हूं कि बढ़ा तो बढ़ा, नहीं बढ़ा तो नहीं बढ़ा। जिन लोगों का काम है वो करेंगे, लेकिन इसके ऊपर प्रिडिक्शन करना कई लोगों की जिंदगी के ऊपर सवाल उठ जाते हैं, क्योंकि कई बार ये अप जाता है और अगर प्रिडिक्ट किया उन्होंने गलत निकाला और ये डाउन में चला गया तो भाई लाखों का नुकसान उठा के लोग बैठते हैं। तो अब सिचुएशन है क्राइसिस की, सिचुएशन है होम क्राइसिस की, सिचुएशन है फाइनेंशियल इकोनॉमिक क्राइसिस की, सिचुएशन है वॉर की, टेररिज्म अटैक की और ब्लास्ट की। तो अब सावधान होने की आवश्यकता है। और इस समय पे आज की डेट में भाई हमें तो 15 लाख पहले शेयर में आज तक लॉस है। विजय कुमार जी दोस्त, इनको जितनी जल्दी अगर सेल आउट कर सकते हो कम लॉस के अंदर कर दो, आने वाले टाइम में बड़े लॉस की संभावनाएं दिखाई दे रही हैं। फॉल आयुष जी बता रही हैं। देखिए ये 100% की Predictions है दोस्त। जो लोग बोलते हैं ना वैदिक astrology सत्य नहीं होती, वैदिक astrology 2023, 2024 और पहले से उन लोगों के मुंह पे जोरदार तमाचा मारती आ रही है और एक एक बात सत्य हो रही है। केवल रिसर्च का फर्क है, आकलन का फर्क है, क्योंकि वैदिक astrology एक ऐसा कुआं है, इस कुएं के ऊपर जितनी रिसर्च करी जाएगी उस रिसर्च के अंदर से उतना ही सत्य निकल के बाहर आएगा जो सबके ऊपर असर करेगा। सत्य बहुत ही ज्यादा कड़वा, बहुत ही ज्यादा हानिकारक और बहुत ही खतरनाक होता है, क्योंकि सत्य को लोग हजम नहीं कर पाते। अगर आज की डेट में आपने किसी अंधे को अंधा बोल दिया तो आपसे लड़ाई करने को तो आतुर हो जाएगा, ये नहीं देखेगा कि हकीकत में मेरे को दिखाई नहीं दे रहा है। तो ये बात समझिए कि सत्य कितना भयानक, कितना डरावना है। और इसी सत्य को बहुत सारे लोग इस चैनल पे भी हैं जो एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं, और बहुत सारे लोगों ने एक्सेप्ट किया जिनके कमेंट्स आते रहते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। कल मैं आप लोगों को बताने वाला हूं आने वाले 2 सालों में दुनिया में कितना बड़ा परिवर्तन आने वाला है और वो परिवर्तन इस अर्थ के ऊपर क्या कैलकुलेटिव प्रतिक्रिया दिखा रहा है और क्या होने वाला है। हो सकता है आपके और हम लोगों के जिन स्थानों पे रह रहे हैं वहां पे भी संकट के बादल मंडरा रहे हों। तो कौन-कौन से वो स्थान होंगे, कौन-कौन सी वो जगह होगी और किस-किस देश के अंदर ये होगा, इसके बारे में कल बात करेंगे। स्टॉप वार स्प्रेड लव। दोस्त जो चल रहा है उसको आप और हम लोग नहीं रोक सकते। हाँ ये सच्चाई है, प्यार बांटना चाहिए, लेकिन उस चीज को, उस सत्य को एक्सेप्ट भी करना चाहिए जो कई लोगों के परिवारों को एक चेतावनी, सतर्कवाणी के माध्यम से एक्सेप्ट कर सकता है। बिल्कुल आने वाले टाइम के लिए सतर्क। क्रिप्टो करेंसी मैं देखता ही नहीं हूं। H five N one, H five N one की चर्चा देख रहे हो आप, आप लोगों को शायद याद होगा। एच फाइव एन वन दिखा देता हूं, अगर ओपन करूं थोड़ा सा टाइम जरूर लगेगा ढूंढने में।
H five N one, ये रही, ये देखो, ये जो वीडियो है, ये वीडियो मैंने बनाया था पूरा वन ईयर फोर मंथ्स पहले, और मैंने इसमें बड़ी चेतावनी दी थी और मैंने कहा था ऐसा बैक्टीरियल इन्फेक्शन फैलेगा और जिसके कारण बहुत कुछ दिखाई देगा। और अभी थोड़े दिनों पहले H one, H five N one वाला वीडियो भी बनाया जिसको आपने बहुत पसंद किया है, बहुत सारे लोगों ने उसको देखा, बहुत सारे लोगों ने पसंद किया, जिसमें ये मैंने बोला है कोरोना से सत्तर परसेंट लोगों की मृत्यु होगी, कोरोना वायरस से सौ गुना ज्यादा खतरनाक वायरस। और वेस्ट अफ्रीका ने इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी, लोग मुर्दों के हड्डियां कब्र से खोद खोद के नशे के रूप में उनको इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अब आप देखिए ड्रग्स, ज़ोंबी और क्या-क्या निकल के सामने आ रहा है इस दुनिया के अंदर जिसके बारे में हमने आज तक सुना भी नहीं था। मंकी वायरस और आपका ये एच वन, ये H five N one virus, N three, और एक के बाद एक महामारी। और अभी तो साइबेरिया के अंदर और एंटार्क्टिका के अंदर कुछ ऐसे स्थान हैं जहां पे पुरानी बर्फ गिरी हुई है और वहां पे अब प्रेजेंट के अंदर नए वायरसेस निकलने की बात की जा रही है। सिचुएशन गंभीर पे गंभीर होती जा रही है। टोर्नेडो, बारिश, वेस्टर्न कंट्रीज से मेरे पास मैसेज आए, उन्होंने बोला बिल्कुल सत्य Predictions हुई है और ये रेगुलर तौर के ऊपर हो रहा है। तो दोस्तों जो भी मेरी भविष्यवाणी होती है, जो भी प्रिडिक्शन होती है, वो वैदिक astrology के माध्यम से होती है। और आप लोगों के लिए जो प्रिडिक्शन करता हूं बहुत सोच समझ के, बहुत ध्यान देके करता हूं। अब भी करोड़ों लोगों के मरने की आशंका नहीं दिखाई दे रही, लेकिन कठिन से कठिन दर समय निकल के सामने आता जा रहा है। तो आज के लिए इतना ही। जय श्री कृष्णा, जय माता दी। नवरात्रों की पंचमी तिथि है, उम्मीद है सभी लोग नवरात्रों को मान रहे होंगे, माता रानी का भजन कीर्तन कर रहे होंगे और माता रानी उन सभी के ऊपर खुशियां बरसाए, सभी के घरों के अंदर सुख शांति लाए और इस समाज में, इस जगत में जो ये कठिनाइयों का समय चल रहा है, इससे जल्दी हम बाहर निकले। तो जय माता दी दोस्तों।